ठीक है। अगेन मैं थोड़ा सा ना प्रीवियस से लेके चलूँगा, थोड़ा सा टाइम है। books of buyer खत्म करेंगे और एक क्वेश्चन करने वाले हैं हम, ठीक है। तो amalgamation में जो हम आज सीखेंगे टॉपिक में, वो सीखने वाले हम books of buyer. किसके बुक्स की बात करेंगे हम? Books of buyer. अब books of buyer में देखा जाए तो इसमें books of buyer की अगर बात करें तो कौन-कौन सी एंट्री books of buyer कर सकता है, नहीं कर सकता, वो सारी जनरल एंट्री की एक बार ना हम लिस्ट देख लेते हैं। लिस्ट जब देख लेंगे उसके बाद फिर मैं उसकी जनरल एंट्री कर दूँगा। सबसे पहली एंट्री, फर्स्ट एंट्री जो करेगा वो बिजनेस परचेज करने की, बिजनेस परचेज, ठीक है। मैं इसके नीचे एंट्री भी कर देता हूँ, बेटर रहेगा ना कि ये एंट्री बिजनेस परचेज करने का है, ये है ना। बिजनेस परचेज एंट्री करेगा तो किसी ना किसी, मैं हमेशा जो एग्जांपल लूँगा यहाँ पे वो मैं बता देता हूँ कि मैं जो एग्जांपल लेने वाला हूँ एक्स का लूँगा मैं और वाई का लूँगा। तो एक्स कंपनी बायर है और वाई कंपनी सेलर है मेरे वाले एग्जांपल में, ठीक है ना। तो मैं यहाँ पे सिंपल सी बात है, बिजनेस परचेज करेगा, एक्स हमारा बायर है तो एक्स जो एंट्री करेगा वो करेगा बिजनेस परचेज, बिजनेस परचेज। अब बिजनेस परचेज की जगह पे ना आप लिख सकते हो उस पूरी कंपनी को खरीद लिया हमने, तो वाई लिमिटेड भी लिख सकते हो। Account debit to liquidator, liquidator, ठीक है ना। ये एंट्री है हमारा बिजनेस परचेज करने का। हमने बिजनेस खरीदा सामने वाले को, और खरीदा किसने, हम लिक्विडेटर के फॉर्म में हम लिख देते हैं। बीइंग क्या होगा सर यहाँ पे, बीइंग होगा, बीइंग बिजनेस परचेज्ड, बस इनफ है। अगली एंट्री सर किसकी करेंगे? अगली एंट्री जो हम करने वाले हैं नंबर टू, नंबर टू है उसके सारे बिजनेस परचेज करने का मतलब है ये जो अमाउंट होगा ना, बिजनेस परचेज करने का मतलब ये पीसी से होना है, क्योंकि हमने उसके बिजनेस को इतने रुपए में परचेज करना है, तो ये किससे होगा? पीसी। पीसी का मतलब परचेज कंसिडरेशन। अब सर अगली एंट्री करेंगे। अब जब हमने इसका बिजनेस खरीद ही लिया, जब इसका हमने बिजनेस खरीद ही लिया, तो अब हम इसका सारा एसेट्स, जितने भी एसेट्स हैं, सारा एसेट्स भी ले लेंगे और सारा लाइबिलिटी, रिजर्व एंड सरप्लस या शेयर होल्डर फंड को छोड़ के, तो सारा एसेट्स ले लेंगे हम। तो यानी अब एसेट्स एंड लाइबिलिटी टेकन करने का, तो अगली एंट्री है एसेट्स एंड लाइबिलिटी टेकन करेंगे। ठीक है, अगर आप एसेट्स एंड लाइबिलिटी जब टेकन करते हो तो यहाँ पे दो, दो तीन कंडीशन हो सकते हैं आपके। सर तीन कंडीशन क्या-क्या हो सकते हैं यहाँ पे? अगर आप कोई भी एसेट्स या लाइबिलिटी टेकन करोगे, यहाँ तीन कंडीशन आएंगी। या तो आपने क्या करा होगा, no profit no loss, no profit, अभी मैं समझाऊंगा मैं क्या लिख रहा हूं, और no loss. Sir no profit no loss अगर होगा इसका मतलब क्या है अभी देख लेंगे। या हो सकता है हमारा तीन कंडीशन बताया है, या हमें हो जाए बिजनेस को खरीदने में प्रॉफिट, क्योंकि हम सामने वाले बिजनेस को जब खरीदेंगे तो यही चीजें होंगी जो मैं लिख रहा हूं यहाँ पे। या तो होगा प्रॉफिट, या क्या हो सकता है तीसरा केस हमारा हो लॉस कह लो या एक्स्ट्रा पेमेंट कह देता हूं इसको मैं, एक्स्ट्रा पेमेंट, एक्स्ट्रा पेमेंट अभी हम समझेंगे भी, ठीक है, अभी हम समझेंगे भी। ये तीन कंडीशन हो सकता है। अब सर इसका मतलब एक बार समझ लेते हैं नो प्रॉफिट नो लॉस में। जैसे कि मान लेते हैं एग्जाम्पल, एग्जाम्पल पीसी जो निकल के आया वो आया, मैं यहीं पे लिख देता हूं एग्जाम्पल में, मैंने पीसी माना पीसी जो निकल के आया हमारा वो आया मान लेते हैं हम एक हज़ार रुपये का, बहुत सिंपल सा एग्जांपल ले रहे हैं एक हज़ार का। और इसके जो एसेट है, एसेट्स है वो है सपोज करो पंद्रह सौ रुपये का, और जो इसका लाइबिलिटी है, लाइबिलिटी है वो पाँच सौ रुपये का है, ठीक है ना। लाइबिलिटी कितने का है इसका, पाँच सौ रुपये का। यहाँ पे इसकी जर्नल एंट्री करनी है हमें, तो जर्नल एंट्री अगर हम करेंगे इसके एसेट्स को लेने का, लाइबिलिटी को लेने का, अगर मैं पूरी जर्नल एंट्री करूँ तो बहुत ही सिंपल तरीके से जर्नल एंट्री है। जर्नल एंट्री क्या होगा, हम करेंगे एसेट अकाउंट डेबिट। हम क्या करने वाले हैं यहाँ पे, asset account debit, asset account debit to liability. अब देखो एसेट्स में मुझे समझाना, अगर मैं बताऊं तो सर एसेट्स में क्या-क्या कवर करोगे, ईच एंड एवरीथिंग एसेट्स में कवर करोगे, चाहे कैश हो, चाहे आपका बिल्डिंग हो, चाहे मशीनरी हो, चाहे स्टॉक हो, चाहे प्रीपेड एक्सपेंस हो। सिर्फ प्रिलिमिनरी एक्सपेंस और लॉस जो अगर एसेट साइड में दिखेगा उसको कवर नहीं करोगे, बाकी सभी चीजों को कवर करोगे। आप परचेज कंसिडरेशन का मीनिंग राघव आप पूछ रहे हो, मैंने प्रीवियस दो क्लासेस ना लाइव सेक्शन में जाके देखोगे उसमें क्लियर हो जाएगा कि परचेज कंसिडरेशन क्या है। जितना और सिंपली मैं कहूँ तो जब किसी के बिजनेस को हम खरीदते हैं तो उसे बोला जाता है और उसको पेमेंट देंगे। जैसे मान लेते हैं कि आप, आ, कुछ खरीदने जाते हो, सपोज करो आप कुछ भी बाय करते हो तो उसके बदले उसको पेमेंट करते हो तो वो परचेज कंसिडरेशन है। सेम यहाँ पे मैं इस कंपनी के सारे के सारे शेयर, एसेट्स, लाइफ सब कुछ खरीद रहा हूं तो इस कंपनी को कितना दूंगा, इस कंपनी की वैल्यूएशन क्या है, उसे कहते हैं purchase consideration. Okay sir, purchase consideration to liability और क्या करेंगे, टू परचेज कंसिडरेशन, ये पीसी है, ठीक है। अब यहाँ पे अमाउंट लिखते हैं, चलो अमाउंट लिखा हमने, कितना आ गया यहाँ पे, एसेट्स है जी हमारा कितने का, पंद्रह सौ का, और लाइबिलिटी कितने का है, पाँच सौ का, और पीसी कितने का है, एक हजार का। मैं यही समझाने की कोशिश कर रहा था आपको कि सर यहाँ पे दोनों साइड में कोई बैलेंसिंग फिगर नहीं निकला, नहीं निकला ना, मैच हो गया, तो इसलिए हम इसे क्या कहेंगे, ये वाला जो पॉइंट हो गया नो प्रॉफिट नो लॉस, मतलब हमने बिजनेस खरीदा और हमने जितना वैल्यूएशन एक्चुअल था उतने का ही खरीद लिया। क्लियर? तो ये था हमारा एग्जाम्पल, और इसी एग्जाम्पल को एक एक एग्जाम्पल लूंगा। लाइबिलिटी के अंदर सारी चीजें कवर्ड है, लाइबिलिटी के अंदर इस बात का ध्यान रखिएगा। सर लाइबिलिटी में क्या-क्या कवर करोगे आप, लाइबिलिटी के अंदर each and everything complete covered है, चाहे आपका डिबेंचर हो, चाहे आउटस्टैंडिंग हो, चाहे आपका एडवांस पेमेंट हो, लेकिन बस शेयर होल्डर फंड को छोड़ करके, ठीक है ना। तो ये हमारा एंट्री यहाँ पे देखा जाए तो ये हमने एंट्री कर दिया है, इसको थोड़ा इधर कर देते हैं।
चलिए अब करते हैं बात, अगर प्रॉफिट होगा, प्रॉफिट का मतलब पता है क्या होगा, यहीं पे एग्जांपल ले लें प्रॉफिट का भी। एग्जाम्पल, एग्जाम्पल प्रॉफिट का मान लेते हैं, हमारा एसेट है पंद्रह सौ का और मेरा लाइबिलिटी है मान लेते हैं पाँच सौ रुपए का, और उसको मुझे पेमेंट करना है, पीसी जितना हमें उसे देना है, परचेज कंसिडरेशन है, सपोज करो नौ सौ रुपए का। तो इसका मतलब देखो कि आपने उस कंपनी के एसेट्स को ले लिया है ना, कितना एसेट्स उस कंपनी का एक्वायर कर लिया आपने, पंद्रह सौ रुपए का एक्वायर कर लिया। लेकिन उस कंपनी की लाइबिलिटी की बात करें तो कितना पेमेंट करना है लाइबिलिटी को, पाँच सौ, तब भी आपके पास हजार बचे, और हजार में से सामने वाला कंपनी है बोलता मुझे नौ सौ रुपए दे दो बात बन जाएगी, तो मैं उसे नौ सौ दूँगा। तो अल्टीमेटली देखोगे तो हमारा यहाँ फायदा हो रहा है, कितने का फायदा हो रहा है बताओ, यहाँ पे, यहाँ पे फायदा सौ का हो रहा है, तो जो सौ रुपए का फायदा होगा उसको हम किसमें कॉल करेंगे, उसको हम काउंट करेंगे कैपिटल रिजर्व। और मैंने इस कैपिटल रिजर्व को ही मैंने कहा कि ये हमारा क्या होगा, एक तरीके से कैपिटल रिजर्व ही फायदा है। चलिए एंट्री, जनरल एंट्री देखिए, सिंपल एंट्री क्या करोगे, asset account debit, asset account debit, इसके बाद टू लाइबिलिटी, टू लाइबिलिटी और टू परचेज कंसिडरेशन। बहुत सिंपल सी चीज बातें हैं ये। अब सर एसेट्स अकाउंट डेबिट कितने का होगा, सर ये होगा पंद्रह सौ का। लाइबिलिटी कितने का लिखोगे, पाँच सौ रुपए का। सर पीसी कितने का लिखोगे, नौ सौ। तो आप देखोगे कि ये डेबिट और क्रेडिट मैच नहीं हो पा रहा। अगर ये डेबिट और क्रेडिट मैच नहीं हो रहा दैट मींस यहाँ क्रेडिट में बैलेंस आ रहा है। देखो चेक करो, चौदह सौ रुपए आ रहा है और डेबिट में है पंद्रह सौ, क्रेडिट में आ रहा है। तो इसलिए हम क्या करेंगे, जो भी डिफरेंस निकल के आएगा इस डिफरेंस को पता है हम किससे डिनोट कर देंगे, capital reserve. Sir capital reserve का मतलब जब कभी भी हमारा फायदा रेगुलर नेचर का नहीं होता उसको हम कैपिटल गेन मान लेते हैं और उसे कैपिटल रिजर्व में भेज दिया जाता है, ठीक है ना। अगर यही मान लो बिजनेसमैन होता, सब्जी वाला एक होता और सब्जी बेच के प्रॉफिट कमाता तो वो कैपिटल रिजर्व में नहीं जाता, वो सरप्लस में चला जाता। समझ रहे हो बात? तो इसने तो बिजनेस को एक तरीके से खरीद बेच में कुछ ना कुछ पैसे कमाए, कितने रुपए आ जाएगा ये, और ये हमारा होता क्या है, बैलेंसिंग फिगर। अभी हम ना दूसरी बात कर रहे हैं, हम पाँच एंट्री टोटल देखनी है हमें, पाँच से छह एंट्री है, अभी हम दूसरे पे चल रहे हैं। समझ में आई बात आपको? सर अब तीसरा एक्स्ट्रा पेमेंट की हम बात करते हैं, एक्स्ट्रा पेमेंट की हम बात करते हैं।
एक्स्ट्रा पेमेंट की बात कर लेते हैं, एग्जाम्पल ले लेते हैं यहाँ पे भी। सर एग्जाम्पल इसका क्या रखेंगे, आपको समझ में भी आ गया होगा एक्स्ट्रा पेमेंट का एग्जाम्पल क्या होगा। मान लेते हैं हमारे पास एसेट जो है वो है 1400 का मान लिया, और मेरे पास लाइबिलिटी है मान लेते हैं 500 रुपए का, और सेम मेरे पीसी जो है वो कितने का है, 1000 का सपोज। देखो आपको अगर समझ में आ रहा है तो खुद ब खुद एग्जाम्पल भी बना पा रहे हो आप, अगर आपको समझ में नहीं आता तो फिर मुश्किल था ये, ठीक है ना। अब बात करते हैं हम सर इसकी जर्नल एंट्री क्या होगी। बहुत ही सिंपल है, जर्नल एंट्री की अगर हम बात करें तो जर्नल एंट्री होगी इसकी asset account debit, asset account debit, ठीक है ना। कितने रुपए सर, चौदह सौ, चौदह सौ। टू लाइबिलिटी, लाइबिलिटी में क्या क्या कवर होगा, each and everything except share holder fund. Sir liability कितने का जाएगा, लाइबिलिटी 500। ये चैप्टर ना बहुत लोगों ने बहुत ज़्यादा टिपिकल बनाया हुआ है कि ये बहुत टफ चैप्टर है, ये नहीं, बिल्कुल आराम आराम से करो, कोई दिक्कत नहीं होने वाली, बिल्कुल सिंपल तरीके से आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। लाइबिलिटी के बाद टू में क्या आ जाता है हमारा, परचेज कंसिडरेशन, और परचेज कंसिडरेशन कितना है मेरा, 1000। तो अब देखो समझो, लॉजिकली समझो, और इसी तरीके से एग्जाम में भी समझना है। भाई मैंने तुम्हारे एसेट्स 1400 के लिए और तुम्हारे लाइबिलिटी की भी पेमेंट करने की मेरी जिम्मेदारी आ गई कितने की, 500 रुपए की जिम्मेदारी कितने आ गई, 500 की। तो हजार ही मेरे पास कितने बचे, 900 बचे, और तुम बोल रहे हो 1000 लाओ, तो इसका मतलब मैं 100 रुपए एक्स्ट्रा तुम्हें पे कर रहा हूं। तो जब मैं 100 रुपए एक्स्ट्रा पे करूंगा तो वो पता है क्या होगा, 100 रुपए जब हम एक्स्ट्रा पे करेंगे तो वो होगा हमारा गुडविल, जो कि डेबिट में आएगा। तो मैं इसको शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूं गुडविल, और ये आ गया 100 रुपए, ये है बैलेंसिंग फिगर, ठीक है, क्लियर। इन सभी का बीइंग क्या होने वाला है, बीइंग तो सबका सेम रहेगा सर, बीइंग क्या रहेगा सबका सेम। अगर मैं बीइंग की बात करूं तो यहां पे बीइंग होगा assets and liability taken over, simple सी बात है। क्या लिखेंगे हम, asset and liability taken over. कोई दिक्कत यहां तक, कोई दिक्कत नहीं। ये था कौन सा एंट्री हमारा, सेकंड। चलते हैं हम आगे किस पे, थर्ड एंट्री पे।
थर्ड पे चलते हैं। मैं प्रॉपर नोट करने का टाइम दूंगा आपको, ऐसा नहीं है कि नहीं मिलेगा। और नोट करने का क्या, जो बच्चे लाइव क्लास में हैं, आज से आप सभी को इसका पीडीएफ जैसे ही आप करोगे, नोट करने का नहीं है, पीडीएफ शेयर हो जाएगा फोल्डर में, और वो पीडीएफ से आप घर पे बैठ के तसल्ली से इसको नोट करना है। अगर उसे छोड़ दिया तब दिक्कत होगी, ठीक है। चलिए अगली हम बात करते हैं एंट्री नंबर थ्री। हो गए थे, कितने हो गए थे हमारे? दो गए थे। अब entry number three, entry number three में क्या होगा हमारा? Purchase consideration discharge, purchase consideration discharge. तो परचेज कंसिडरेशन डिस्चार्ज की हम बात करें तो डिस्चार्ज का मतलब है कि जो हमने तय किया है कि आपकी कंपनी को इतने रुपए पे करेंगे, उसे क्या नाम दिया था हमने? Purchase consideration. सर अब यहाँ पे इतने रुपए पे करेंगे, उस पेमेंट करने का मोड हो सकता है कि कैसे पेमेंट करेंगे, नहीं करेंगे। तो यहाँ पे अगेन दो ऑप्शन क्रिएट होगा, और दो ऑप्शन कौन सा क्रिएट होगा यहाँ पे? दो ऑप्शन क्रिएट जो होगा यहाँ पे वो होगा नंबर वन, नंबर वन और नंबर टू। नंबर वन होगा हमारा, हम क्या-क्या दे सकते हैं, पहले मैं लिस्ट बना देता हूं, चलो हम क्या-क्या दे सकते हैं हम वो लिस्ट बना देते हैं, ठीक है। वो लिस्ट है यहाँ पे जो जो हम दे सकते हैं। नंबर वन, हम उसको डिस्चार्ज कर सकते हैं इक्विटी शेयर कैपिटल देके। नंबर दो, हम उसको डिस्चार्ज कर सकते हैं किससे? हम दे सकते हैं उसको preference share capital. Number three, हम उसको दे सकते हैं डिबेंचर भी दे सकते हैं, बिल्कुल करेक्ट। हम उसको क्या दे सकते हैं? और नंबर चार, कैश भी दे सकते हैं, या कैश और बैंक बात एक ही है, इसको दो शब्दों में नहीं आपको सोचना, या दे सकते हैं बैंक। तो और भी अदर चीजें हम उसको दिया जा सकता है। किसको देंगे? जैसे एक लाख रुपए का आपका पीसी आया, आपकी कंपनी एक लाख में खरीदा, तो आप बोलोगे ना लाओ पैसा, तो या तो बोलूंगा लो भाई शेयर ले लो मेरी कंपनी के, या फिर बोलूंगा प्रेफरेंस शेयर ले लो, या फिर बोलूंगा डिबेंचर ले लो, या फिर बोलूंगा ये लो एक लाख रुपए कैश। तो डिस्चार्ज इस फॉर्मेट में हो सकता है। लेकिन समस्या पता है कहाँ आ जाती है? कई बार क्वेश्चन में आपसे पूछा जाएगा कि जो इक्विटी शेयर है ना, ये मे बी पॉसिबल हो सकता है, ये मे बी पॉसिबल हो सकता है इक्विटी शेयर कि ये एट पार हो, एट पार हो, या फिर मे बी पॉसिबल हो सकता है ये मैंने आपको दिया हो प्रीमियम। समझ रहे हो मैं क्या समझाने की कोशिश कर रहा हूं कि जो मैं आपको इक्विटी शेयर दूंगा, हो सकता है पॉसिबिलिटी कि वो एट पार हो, हो सकता है पॉसिबिलिटी के एट प्रीमियम हो, ये पॉसिबल हो सकता है। अब एट पार देंगे तब हमें नंबर निकालने की कोई आवश्यकता नहीं है, सिंपल एंट्री। जब एट प्रीमियम देंगे तो सिंपल हमें नंबर निकालना पड़ेगा, उसको देखना पड़ेगा। तो वो एट प्रीमियम वाला तो हम क्वेश्चन इंप्लीमेंट जब करेंगे तब देख लेंगे, या मैं भी एग्जांपल ले लूंगा, ठीक है। सपोज करते हैं पीसी डिस्चार्ज की जब बात चली रही है तो मैं पीसी यहाँ पे सपोज करो मान लेता हूं कि मेरा जो पीसी है वो है पाँच लाख रुपए का। हम पाँच लाख रुपए का पीसी डिस्चार्ज करेंगे। इसके कितने पॉइंट्स हो सकते हैं सर? एट पार भी हो सकता है और एट प्रीमियम भी हो सकता है। तो एट पार और एट प्रीमियम की हम जब बात करेंगे तो हम इसको दो पार्ट में ले लेते हैं। एट पार, अगर मान लो मैं आपको ना तो इक्विटी दे रहा हूं ना आपको मैं प्रेफरेंस शेयर दे रहा हूं, आपको मैं नगद दे रहा हूं, तो क्या एट पार और एट प्रीमियम का कॉन्सेप्ट डेवलप होगा उस केस में? नहीं होगा। एट पार और एट प्रीमियम का कॉन्सेप्ट तभी डेवलप हो सकता है जबकि आपको इक्विटी दिया जा रहा हो, प्रेफरेंस दिया जा रहा हो या फिर डिबेंचर। यही तो लगेगा एट पार और एट प्रीमियम का, ठीक है ना। तो हो सकता है एट पार हो या हो सकता है क्या हो, एट प्रीमियम, या पॉसिबिलिटी है हो सकता है कि एट प्रीमियम हो। समझ में आई बात आपको? एट पार का एग्जाम्पल ले लेते हैं और उसको हम करते जाते हैं। एट पार का एग्जाम्पल लेके हम करते जाते हैं। चलिए एट पार का एग्जाम्पल देखते हैं। मान लेते हैं मेरे पास आपका जो पीसी डिसाइड हुआ था सर, पीसी डिसाइड हुआ था हमारा पाँच लाख रुपए का। पीसी मैंने डिसाइड किया था कि आपको पाँच लाख रुपए देने हैं। अगर आपको पाँच लाख रुपए देने हैं उसको डिस्चार्ज मैं क्या करूंगा, मैं आपको इक्विटी, ये क्वेश्चन बताएगा सारी बातें, इक्विटी शेयर दूंगा मैं एक लाख रुपए का, मैं आपको प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दूंगा मैं आपको आ, मान लेते हैं कि दो लाख रुपए का। बैलेंस मैंने बोल दिया, बैलेंस, बैलेंस होगा इन टर्म्स ऑफ कैश। तो अब आपको जनरल एंट्री करना पड़ेगा उसके पीसी को डिस्चार्ज करने का। अब बताओ सबसे पहले पीसी किसको देंगे, तो आपको याद होगा पीसी देंगे हम लिक्विडेटर को। आप देखिए पीसी देने की बात हो रही थी एंट्री में, तो फर्स्ट एंट्री को आपको, आपको देखना है। फर्स्ट एंट्री देखिए आप, फर्स्ट एंट्री दिखाते हैं। फर्स्ट एंट्री में क्या किया था हमने, ये देखिए फर्स्ट एंट्री किसका था? बिजनेस परचेज टू लिक्विडेटर, यानी लिक्विडेटर को ही हमें पीसी देना होगा। तो डिस्चार्ज जब भी करेंगे तो वो लिक्विडेटर को ही पीसी जाएगा। चलिए यहीं से है। अब हम डिस्चार्ज अगर करेंगे लिक्विडेटर को तो पहले लिक्विडेटर क्या किया था, अभी क्रेडिट किया था ना लिक्विडेटर। अब डिस्चार्ज करने के लिए क्या करना होगा? डेबिट। तो मैं अगर पीसी दे दूं तो पीसी देने की एंट्री क्या होगा? लिक्विडेटर। सर लिक्विडेटर क्या है? लिक्विडेटर वो है जिसको हमें पैसा देना है, और बेसिकली जैसे डिसोल्यूशन होता है वैसे लिक्विडेटर होता है हमारा। लिक्विडेटर अकाउंट डेबिट, सर कितने देने हैं आपको? आपको देने हैं पूरे पांच लाख रुपए मेरे एग्जाम्पल के हिसाब से। मैं आपको क्या क्या दूंगा? मैं आपको दूंगा इक्विटी शेयर कैपिटल दूंगा। कितने रुपए का दूंगा मैं? एक लाख का दूंगा। और क्या दूंगा मैं? और आपको दिया जाएगा प्रेफरेंस शेयर कैपिटल, कितने रुपए का दूंगा? दो लाख रुपए का। और बोला गया बैलेंस कैश, तो आपको कैश का बैलेंस खुद निकालना पड़ेगा, दिमाग लगाना पड़ेगा। तो कैश कितना दूंगा मैं आपको? दो लाख रुपए का कैश। लो जी, हो गया हमारा पीसी डिस्चार्ज, ये हो गया हमारा पीसी डिस्चार्ज। डिस्चार्ज का मतलब क्या है यहाँ पे पता है? पेमेंट कर देना। अब दूसरा पार्ट कर लेते हैं प्रीमियम का, इसमें कोई दिक्कत है क्या? समझ में आई है? दूसरा पार्ट कर लेते हैं प्रीमियम का। अब प्रीमियम की हम बात करें तो फिर से अगेन एक क्वेश्चन लिख लेते हैं एग्जाम्पल के तरीके से। क्वेश्चन में, क्वेश्चन में क्या रहेगा सर? अगेन मैं मान रहा हूं यहाँ पे मेरा पीसी जो है वो है पांच लाख रुपए का, और पीसी के बाद अब मैंने इक्विटी शेयर कैपिटल उसको दिया है एक लाख दस हजार का, और ये जो इक्विटी शेयर कैपिटल है वो at the rate ten percent premium पे है। यानी मैं जो आपको एक लाख दस हजार रुपए देने जा रहा हूं वो दस परसेंट के प्रीमियम पे। मैंने बोला एक लाख दस हजार के तो आपको क्या दे देंगे? इक्विटी दे देंगे, और वो भी कितने परसेंट प्रीमियम पे? दस परसेंट। बाकी मैंने प्रेफरेंस शेयर कैपिटल दे दिया आपको, मान लेते हैं डेढ़ लाख रुपए का, इस पे कोई प्रीमियम की बात नहीं करी गई। बैलेंस मैंने बोला कि बैलेंस होगा आपका क्या? बैलेंस होगा सर ये कैश हो जाएगा। समझे बात? अब जनरल एंट्री देख लेते हैं सर, इसकी जनरल एंट्री क्या होगी। जनरल एंट्री की अगर मैं बात करूं तो जनरल एंट्री देखते हैं। सबसे पहले क्या होगा हमारा? लिक्विडेटर, लिक्विडेटर अकाउंट, क्योंकि इसको पेमेंट करना है, डेबिट। कितने रुपए पेमेंट करेंगे सर इसको? पूरे पांच लाख, जिसमें से पहले मैं लिख देता हूं यहाँ पे टू प्रेफरेंस शेयर कैपिटल और टू कैश, और लास्ट में मैं लिख देता हूं टू, कहीं भी लिख सकते हो वैसे, equity share capital. Sir equity share capital एक लाख दस हजार रुपए का जरूर देना है, लेकिन ये दस परसेंट प्रीमियम पे है, तो हमें नंबर ऑफ इक्विटी शेयर निकालना पड़ेगा। Number of equity share capital, sir कैसे निकालेंगे number of equity share capital? Number of equity share निकाला जाएगा हमारा कितने रुपए के हिसाब से, एक लाख दस हजार, यानी जितने का उसे डिस्चार्ज किया जा रहा है डिवाइडेड बाय, डिवाइडेड बाय क्या रखेंगे, हमारा शेयर का वैल्यू। अब मुद्दे की बात आती है, कुछ बच्चा बोल रहा है सर शेयर तो सौ का भी हो सकता है और शेयर दस का भी हो सकता है, ये आता है ना मन में ख्याल। आपकी जो इच्छा है मानिए, आंसर पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। और इसके लिए सबसे बेस्ट क्या रहता है, हम पुरानी बैलेंस शीट को देख लेंगे जाके, उस बैलेंस शीट में अगर दस वाला है तो हम दस वाला दे देंगे और सौ वाला है तो सौ वाला, हंड्रेड वाला है तो हंड्रेड वाला। मेरे वाले एग्जाम्पल में दस रुपये प्रीमियम है तो मैं दस वाला मान लेता हूँ, तो कितने हुए ग्यारह, तो नंबर कितने निकल के आए जी, हमें शेयर कितने देने हैं दस हजार। तो बहुत सिंपल सी बात है, अगर मुझे दस हजार देना है, प्रेफरेंस शेयर तो मैंने बोल ही दिया था कि कितने देंगे हम, डेढ़ लाख, और इसके साथ साथ मैंने कैश का बैलेंस बोला था, तो कैश का बैलेंस कितने आएंगे निकल के बताइए, दो चालीस। कैश का बैलेंस आपने बताया सर ये आएगा दो चालीस। इक्विटी शेयर कैपिटल का देखिए मैं नंबर बताने जा रहा हूं यहाँ, इक्विटी शेयर कैपिटल का नंबर कैसे निकालेंगे सर, दस हजार शेयर है, है ना, दस हजार शेयर है, मल्टीप्लाई किससे करें हम, मल्टीप्लाई टेन से, तो इसका मतलब इक्विटी शेयर तो बना एक लाख का, और एक लाख के ऊपर हमारा क्या है, to security premium. Security premium को मैं एसपी लिख रहा हूं, और सिक्योरिटी प्रीमियम एक शेयर पे कितना है, अगर दस हजार शेयर है तो एक शेयर पे कितने हैं हमारे दस रुपए, तो सिक्योरिटी प्रीमियम कितने का आ गया, दस हजार रुपए का। तो ये लो, ये हमारा हो गया पीसी। क्यों, और सॉरी यहाँ पे एक रुपए आएगा, मैंने दस ले लिया, इसको मिटा देते हैं, इनटू में एक रुपए। क्यों, क्योंकि भाई यहाँ मैंने ग्यारह लिया है ना, ये ग्यारह कुछ बच्चों को कंफ्यूजन हो सकता है कैसे है, तो दस रुपए का आपका फेस वैल्यू है यहाँ पे, और दस रुपए पे टेन परसेंट का प्रीमियम लगाओगे जब आप, तो ये बनेगा एक रुपए, तो एक रुपए इस तरीके से है, समझे, कोई दिक्कत? तो ये हमने कर दिया क्या, पीसी डिस्चार्ज। कितनी एंट्री हो गई हमारी, तीन। पहली एंट्री हमने कितने का बिजनेस खरीदा वो लिख लिया, फिर उसके एसेट्स और लाइबिलिटी खरीद लिए हमने। अब जब सारी चीजें आपके पास आ गई है तो इंतजार किस बात का, उसके पैसे दो, तो पैसे देने का मतलब क्या हो गया, पीसी डिस्चार्ज हो गया। अब इसके बाद और देखते हैं और क्या होगा इसके अंदर, चलिए आगे देखते हैं और क्या है। एंट्री नंबर एंट्री नंबर चार है ना, चार ही हो रहे हैं ना, तीन तो हो गए। चौथा, कई बार क्या होता है कि जो भी लाइबिलिटी का पेमेंट करने का होता है, लाइबिलिटी का पेमेंट करने का यानी मैंने अगर उसका क्रेडिटर लिया है तो उस क्रेडिटर का भी मैं पेमेंट करूँगा, ठीक है। मैंने अगर उसका आउटस्टैंडिंग सैलरी है तो उसको भी मैं पेमेंट करूँगा। साथ के साथ अगर उस कंपनी का मैंने डिबेंचर भी लिया है तो उसका भी पेमेंट करूँगा। ऐसे समझिए इसको, जैसे मान लेते हैं एक्स लिमिटेड है, ये वाई लिमिटेड है, मेरे एग्जाम्पल में तो यही चल रहा है। अब एक्स लिमिटेड ने इसके सारे लाइबिलिटी को तो लिया है और साथ के साथ एसेट्स को भी लिया है, तो एक्स लिमिटेड की रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि इस लाइबिलिटी का क्या करे, पेड करे, ठीक है ना। डिबेंचर किसमें होता है बताओ मुझे, एक सिंपल सी बात बताओ, अगर डिबेंचर की मैं बात करूँ तो डिबेंचर होता किसमें है? क्या पार्टनरशिप में डिबेंचर हो सकता है? किसमें होगा? कंपनी के अंदर होगा। लेकिन क्रेडिटर बताना मुझे कहाँ होगा? क्रेडिटर क्या पार्टनरशिप में हो सकता है? हो सकता है, ये पार्टनरशिप फर्म में भी हो सकता है, ये सोल प्रोप्राइटर में भी हो सकता है, और किसमें हो सकता है? कंपनी में भी हो सकता है। लेकिन डिबेंचर जो है वो सिर्फ और सिर्फ किसमें हो सकता है? कंपनी। क्या ऐसा ऐसा आपने कभी सुना एक परचून की दुकान वालों ने एक डिबेंचर इशू कर दिया? नहीं होता, नहीं हो सकता, पॉसिबल ही नहीं है। तो अब मान लो जब इस कंपनी को एक्स ने क्या करा, जो हमारा ये कंपनी है एक्स ने, इसने क्या करा, इसको खरीद लिया। जब खरीद लिया तो ये कंपनी बच गया या मर गया? ये कंपनी तो, कंपनी तो गया। जब कंपनी नहीं है तो डिबेंचर कहाँ से दिखेगा इसका? डिबेंचर होगा जिंदा इसका, लेकिन इसका क्रेडिटर हो सकता है। क्रेडिटर कहाँ शिफ्ट हो जाएगा? इसमें, क्योंकि जो डिबेंचर सर्टिफिकेट होगा उस डिबेंचर सर्टिफिकेट पे क्या लिखा होगा? एक्स वाई लिमिटेड का डिबेंचर है। ये होगा नहीं नहीं होगा? क्रेडिटर के क्रेडिटर को कोई सर्टिफिकेट नहीं देते। जैसे मान लो मैंने उधार खरीदा तुमसे, अगर मैंने आपसे उधार खरीदा है दस हजार रुपए का, आपको पता चला यार ये कंपनी तो उसने खरीद लिया, किसने? वाई लिमिटेड ने, एक्स लिमिटेड ने खरीद लिया। अब एक्स वाई लिमिटेड समझा देगा भाई मैं मैं पैसे नहीं दूँगा तेरे दस हजार रुपए, कौन देगा? वाई लिमिटेड, उस पर जाके ले लेना आप, सारी डील ये कंपनी एक ही हो गई। तो आप बोलोगे क्या फर्क पड़ता है, आप दो चाहे वो दो, उसको मिल जाएगा, उसको कोई डॉक्यूमेंट या कोई चीज जरूरत नहीं है। लेकिन डिबेंचर होल्डर के केस में अलग है। डिबेंचर होल्डर को बोलूँगा भाई ये कंपनी बदल के दूसरी कंपनी हो गई है अब, तो ऐसे सिचुएशन में डिबेंचर होल्डर बोलेगा मेरे पास सर्टिफिकेट तो तेरा पड़ा है, तेरी कंपनी तो बर्बाद हो गई, तो सर्टिफिकेट भी क्या हो गया, इनवैलिड हो गया। तो इसलिए एक्स लिमिटेड की सारी लाइबिलिटी को एंट्री करने की रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं है। इस कंपनी का जो डिबेंचर होगा ना, इस कंपनी का मेनली इस डिबेंचर को डिस्चार्ज करना पड़ेगा इमीडिएटली। क्यों इमीडिएटली डिस्चार्ज करना पड़ेगा, लॉजिक समझो, समझ में आ रहा है? क्योंकि वो कंपनी नहीं रहा तो उसके डिबेंचर भी नहीं रहेंगे। जब इसके डिबेंचर को इमीडिएटली डिस्चार्ज करना होगा, या तो आप कैश पे करोगे ठीक है, या फिर उसको क्या करोगे, एक नया डिबेंचर दे दोगे अपनी कंपनी का न्यू सर्टिफिकेट के साथ, होगा ना, न्यू डिबेंचर दे दोगे सर्टिफिकेट के साथ। तो अगर मैंने कैश दे दिया तो अपने बुक्स में मैं डिबेंचर को क्रेडिट कर चुका हूं, किस एंट्री में, लाइबिलिटी वाले के टाइम पे। अब डिस्चार्ज करूंगा तो डिबेंचर टू कैश कर दूंगा या फिर डिबेंचर टू न्यू डिबेंचर कर दूंगा, समझे बात आप। तो यहां पे देखा जाए तो एंट्री नंबर चार जो मैं करने वाला हूं, एंट्री नंबर जो चार करूंगा वो मैं करूंगा क्या, एंट्री नंबर चार मैं करने वाला हूं यहां पे डिबेंचर का डिस्चार्ज करना, स्पेशली किसका, डिबेंचर का, डिबेंचर को डिस्चार्ज करना। सर डिस्चार्ज का मतलब क्या है, डिबेंचर होल्डर को खत्म करना। अब मुझे एक बात बताना, क्या डिबेंचर होल्डर को मैं खत्म कर सकता हूं या मेरी मजबूरी है इसको खत्म करनी? मजबूरी है क्योंकि कंपनी क्रेडिटर के साथ क्यों नहीं किया सर ऐसा, क्योंकि क्रेडिटर शिफ्ट हो सकता है। सैलरी वालों को क्यों नहीं किया, सारे एम्प्लॉय शिफ्ट हो सकते हैं। तो अगर कोई ऐसा व्यक्ति हो जो कि ना माने तो उसको भी हम पेमेंट कर सकते हैं, ठीक है ना। तो सर डिबेंचर को डिस्चार्ज दो पॉइंट ऑफ व्यू से किया जा सकता है। यहाँ पे एक किया जा सकता है हमारा इन टर्म्स ऑफ कैश, एक किया जा सकता है किसमें, कैश में, और एक किया जा सकता है in form of new debenture. और ये डिबेंचर न्यू वाले का मतलब क्या है, किस कंपनी का डिबेंचर होगा ये? सर ये जो कंपनी बायर है ना वो अपनी कंपनी का डिबेंचर उठा के दे देगा, जो बायर है वो अपनी कंपनी का क्या करेगा, डिबेंचर उठा के दे देगा, ठीक है। तो चलिए देखते हैं, कैश में डिस्चार्ज करेंगे तो अब यहाँ पे एक वर्ड और भी ध्यान रखना है, मैं समझाता जा रहा हूँ कैश में डिस्चार्ज करने का। जैसे कि मैंने एग्जांपल लिया, एक्स लिमिटेड है और कौन है, वाई लिमिटेड। एक्स लिमिटेड को मैंने क्या बोला, कौन सी कंपनी है, बायर, और वाई लिमिटेड को सेलर, यही बोल रहे हैं हम। सर जो एक्स लिमिटेड है वो बायर कंपनी है, जब बायर कंपनी है ये एक्स लिमिटेड, और ये कंपनी कौन सी हमारी, सेलर। हम एंट्री किसकी कर रहे हैं, बायर। अब और इसने क्या करा है, इस कंपनी को खरीद लिया, तो इसे बोलेंगे, जो कंपनी खरीदता है ना उसे बोलेंगे ट्रांसफरी कंपनी, ट्रांसफरी, और ये होता है ट्रांसफरर, ठीक है ना। एक होता है हमारा ट्रांसफरी कंपनी, एक होता है ट्रांसफरर। तो ट्रांसफरी जिसके आगे लॉ के अंदर याद रखना, जिसके आगे डबल ई आ जाए ना वो हमेशा लेने वाला होता है, जैसे पेई, बिल्स ऑफ एक्सचेंज में ग्यारहवीं क्लास में आपने इलेवेंथ क्लास में देखा होगा पेई, पेई का मतलब लेने वाला, डोनी जो लेगा, डोनर जो देगा। आपने बोला ना मैंने डोनेट किया है तो वो आप डोनर हो, डोनी। लेसर जो कि देगा, लेसी जो लीज पे लेगा, ठीक है। तो ऐसे यहाँ पे क्या हो सकता है, एंट्री के अंदर मैं यही वर्ड यूज करूंगा, ट्रांसफरी कंपनी। ट्रांसफरी कंपनी का डिबेंचर होगा या ट्रांसफरर, दो वर्ड यहाँ पे यूज हो सकता है। तो मान लो कैश में पे करते हैं तो कैश में क्या होगा हमारा, डिबेंचर। यहाँ पे अमाउंट लिखने की जरूरत नहीं है। एक तो डिबेंचर अकाउंट डेबिट करेंगे, और ये कौन से कंपनी का डिबेंचर डेबिट हो रहा है हमारा, जो कि हमने उससे लिया है। और टू क्या कर देंगे जी, कैश, और छुट्टी आप जाइए, राम राम, और काम खत्म हो गया यहाँ पे, ठीक है ना। छुट्टी कैश देके खत्म करा, किसको, डिबेंचर होल्डर को। अगर हम डिबेंचर होल्डर को न्यू डिबेंचर देंगे तो एंट्री क्या होगा, हम पहले तो डिबेंचर लिखेंगे, डिबेंचर अकाउंट डेबिट। मैं अभी ये क्यों समझा रहा था, क्योंकि ये वाला होगा किसका डिबेंचर, ट्रांसफरर, टीएफ कर रहा हूं, ट्रांसफरर का, ठीक है ना। और टू कर देंगे न्यू डिबेंचर, न्यू डिबेंचर कर लो या बेसिकली ट्रांसफरी कंपनी के डिबेंचर कर लो आप। तो मैं कर दूंगा नीचे न्यू डिबेंचर, और सर न्यू डिबेंचर किसका होगा, ये ट्रांसफरी कंपनी का, इसको डबल ई से कर देते हैं, है ना, ट्रांसफरी कंपनी का डिबेंचर। तो ये उसको डिबेंचर हो गया। यहाँ पे एक और सिचुएशन आ जाता है सर, डिबेंचर भी उसको जो इशू किया जा सकता है ना, वो प्रीमियम पे भी हो सकता है, डिस्काउंट पे भी हो सकता है और पार पे भी हो सकता है। तो हमने ये पार वाला कर लिया है, प्रीमियम वाला आएगा, डिस्काउंट वाला होगा तो हम क्वेश्चन के अंदर ही क्या करेंगे, कवर कर लेंगे। तो ये था हमारा फोर्थ एंट्री किसका, डिबेंचर को डिस्चार्ज करने का। यहां तक कोई दिक्कत? चलिए हम पांचवें पे चलते हैं। पांचवी एंट्री पे ये सारा मैं आपको पीडीएफ दे दूंगा, ठीक है ना। पांचवी एंट्री, पांचवी एंट्री, चलिए entry number five. Entry number five की हम बात करें तो एंट्री नंबर फाइव हम सीखेंगे किस चीज को लेके। एंट्री नंबर फाइव सीखते हैं हम liquidation expense, liquidation expense payment, liquidation expense का पेमेंट, ठीक है ना। हालांकि इससे पहले एक एंट्री और भी हो सकता है, लेकिन यही कर देते हैं, ठीक है। लिक्विडेशन एक्सपेंस का पेमेंट, चलिए अब पहले तो हम समझ ले लिक्विडेशन एक्सपेंस का क्या होगा, मतलब क्या है वो देखते हैं। एक मान लो एक्स लिमिटेड है और एक मान लेते हैं वाई लिमिटेड है। आपको अच्छे से पता है एक्स लिमिटेड क्या है हमारा, जो एक्स लिमिटेड है ये बायर है और जो वाई लिमिटेड है ये क्या है हमारा सेलर है, है ना, ठीक है। अब एक्स लिमिटेड की अगर हम बात करते हैं, जब इस कंपनी को बेचा जाएगा, इस कंपनी को जब क्या किया जाएगा, सोल्ड किया जाएगा, तो ऐसे सिचुएशन में क्या रहता है, जब इस कंपनी को सोल्ड किया जाएगा तो इस कंपनी को बेचने के लिए दो लोगों की जरूरत पड़ सकती है। जो कंपनी को बेचेगा नॉर्मल आपका नहीं, लीगल तरीके से होगा। ऐसा क्यों हुआ और ऐसा क्यों लॉजिक लगाया गया? मान लेते हैं कि आप किसी कंपनी को इलीगल तरीके मतलब बेच रहे हो और इन दोनों लोगों की जरूरत ना पड़े जो सरकारी पर्सन होंगे एक तरीके से, तो आप क्या करोगे, सारे एसेट्स बेच के खुद पैसे ले लोगे, क्रेडिटर को कोई पैसा नहीं दोगे, लाइबिलिटी का कोई पैसा नहीं दोगे, गवर्नमेंट का सारा टैक्स खुद खा के बैठ जाओगे और बोले कंपनी तो बिक गई, कुछ है ही नहीं। तो इसलिए ये दो व्यक्ति को यहाँ अपॉइंट किया गया। सर दो व्यक्ति कौन होंगे, ये बोला गया या तो कोई सीए होता है या कोई जो लीगल पर्सन गवर्नमेंट अथॉरिटी करेगा, या फिर कौन हो सकता है, एडवोकेट हो सकता है। ये दो पर्सन है। तो ये जो दो पर्सन है ना, इसको पता है क्या नाम दिया गया, भाई तुम साधारण व्यक्ति नहीं हो, तुम्हारा एक नाम दे दे देते हैं, क्या नाम होगा, लिक्विडेटर। इसलिए पैसा हम सीधा ऑनर के हाथ में नहीं देते पीसी का, किसके हाथ में देते हैं, लिक्विडेटर के हाथ में। और लिक्विडेटर फिर बारी बारी से बोलता है डिबेंचर होल्डर पहले तू आ, तेरे पैसे जरूरी है, सरकार तुम आओ, तुम्हारे पैसे पहले जरूरी है, उसके बाद फिर बुला लेंगे हम किसी और को, जो भी है आउटस्टैंडिंग, तेरे पैसे जरूरी है। अब बच गए सब लाइबिलिटी के, फिर मैं बोलूंगा भाई तू इधर आ जा एक्स लिमिटेड, अब ये तू रख ले सब, सॉरी एक्स नहीं वाई लिमिटेड का जो मालिक होगा अब उसको हम दे देंगे सारी चीजें, ठीक है ना। तो ये जो लिक्विडेटर है ये दोनों इस ये क्या फ्री में काम करेंगे, ये अपना पैसा नहीं लेंगे क्या? ये लेंगे। अब जब इसकी पेमेंट की बारी आएगी पैसे देने का, जब इसको पे करने की बारी आएगी, तो यहाँ पे क्वेश्चन रेज होता है कि पे कौन करेगा, एक्स लिमिटेड खरीद रहा है क्या ये पे करेगा, वाई लिमिटेड जो बिक रहा है वो पे करेगा। तो यहाँ पे दोनों कंडीशन हो सकता है। वाई लिमिटेड बोलता है मैं पेमेंट कर रहा हूं ना लिक्विडेटर का, मेरी कंपनी बिक रही है मैं दे दूंगा, तब तो यहाँ कोई एंट्री नहीं बनती, क्योंकि ये पेमेंट कर रहा है तो ये अपने बुक्स में करेगा ना, और हम किसकी बुक सीख रहे हैं, बायर की। लेकिन ये बोलता है कि ठीक है यार लिक्विडेटर को मैं ही पेमेंट करूंगा, तू अपनी कंपनी दे तो मुझे कम से कम। होता है ना कई बार कोई चीज आपको अच्छी लग जाए, मान लेते कोई मकान मौके का है, आपको बहुत पसंद आ गया और आपका दोस्त ही है, दोस्त बोल रहा है यार रजिस्ट्रेशन का भी चार्ज मैं दूंगा, ब्रोकर को भी कमीशन दूंगा, बोले सब कुछ छोड़ तू मकान मेरे नाम कर, सारा खर्चा मैं उठा लूंगा।
आपको जरूरत है। तो अगर ये पेमेंट कर रहा है तो क्यों कर रहा है? इसको लालच है कि इस कंपनी से कुछ मिलेगा हमें, और ये गुडविल के पॉइंट ऑफ व्यू से पेमेंट कर रहा है। क्यों पेमेंट कर रहा है? क्योंकि इसे लालच है। आप किसी चीज को एक्वायर करना चाह रहे हो, जब तक आपका बेनिफिट नहीं होगा आप एक्वायर, और जहाँ बेनिफिट आ जाए और एक्स्ट्रा पेमेंट करने को तैयार हो जाओ तो सिर्फ मात्र अकाउंटिंग एंट्री एक ही बात बोलता है कि आप गुडविल के पॉइंट ऑफ व्यू से एक्स्ट्रा पेमेंट कर रहे हो। तो लिक्विडेटर एक्सपेंस की पेमेंट की हम बात करें तो अगर हम पेमेंट की बात करें तो कौन-कौन पेमेंट कर सकता है? हो सकता है हमारा पेमेंट करे कौन? पॉसिबिलिटी है कि पेमेंट कौन करे हमारा? पॉसिबिलिटी है यहाँ पे दो। सर दो कौन-कौन सी पॉसिबिलिटी है? या तो इस एक्सपेंस का पेमेंट करेगा सेलर कंपनी, ऐसे समझ में आएगा, सेलर कंपनी, या पेमेंट करेगा बायर कंपनी, ठीक है ना। सर अगर सेलर कंपनी पेमेंट करता है, अगर सेलर कंपनी पेमेंट करता है तो क्या इसके अंदर कोई दिक्कत है? सेलर कंपनी जो बिक रहा है वो बोल रहा है मैं ही पेमेंट करूँगा, तो सेलर का मतलब कौन होगा? सर सिंपल सी बात है, सेलर का मतलब होगा हमारा जो बिक रहा है, जो कंपनी बिक रहा है। तो सेलर कंपनी करेगा तो यहाँ पे बायर नो एंट्री। भाई सेलर तूने किया है तो तू समझ, मेरा क्या लेना देना है यहाँ पे, मेरा तो कोई रोल ही नहीं है। लेकिन अगर बायर पे करने को तैयार है तो एंट्री होगी, और एंट्री क्या करेंगे, क्योंकि पैसा देंगे ना लिक्विडेटर को, लिक्विडेटर को पैसा देंगे तो एंट्री करेंगे goodwill, goodwill account debit to bank या फिर कैश, जो भी अमाउंट दिया जाएगा। पहले देखिए कोई दिक्कत इसमें, goodwill account debit to bank या फिर कैश, कोई दिक्कत समझ में आ रहा है ये? क्योंकि कई बार कुछ बुक्स के अंदर ये भी कर देते हैं liquidation expense account debit to bank, लेकिन राइट एंट्री क्या होती है, goodwill account debit to bank. यहां तक कोई दिक्कत? चलिए अगली एंट्री पे चलते हैं। सर अगली एंट्री की बात करें, एंट्री नंबर कौन सी होगी? सिक्स होगी, पहले पाँच हो गई थी, हाँ सिक्स होगी। Entry number six, entry number six. Sir six entry में क्या बताने वाले हैं? सिक्स एंट्री में अब याद करो आप सेकंड एंट्री, सेकेंड एंट्री के अंदर नो प्रॉफिट नो लॉस में तो कुछ नहीं आ रहा था। अगर प्रॉफिट हो रहा था तो क्या आ रहा था? कैपिटल रिजर्व। और अगर लॉस मान लेते हैं एक्स्ट्रा पेमेंट तो गुडविल। तो लॉस वाले में तो कोई दिक्कत नहीं है, कुछ नहीं आ रहा कोई दिक्कत नहीं। जब कैपिटल रिजर्व आ रहा है, कैपिटल रिजर्व का मतलब क्या है? एक्स्ट्रा आपने कमा लिया, ठीक है ना। मैं बात करूँ सेकंड एंट्री का, तो सेकंड एंट्री में एक आपने एंट्री करा था एसेट अकाउंट डेबिट और टू लाइबिलिटी और टू पीसी और टू कैपिटल रिजर्व भी किया है। आप देखोगे तो मिल जाएगा, वो कोई दिक्कत वाली। ये एंट्री करा है, इसका मतलब है आपने उस कंपनी को सस्ते में खरीद लिया और ये आपका क्या माना गया? प्रॉफिट। और सर अभी जो एंट्री करा, इस एंट्री का मतलब है उस कंपनी को आपने महँगे में खरीदा, पेमेंट तभी तो एक्स्ट्रा दे रहे हो। अगर ये दोनों चीजें इन्वॉल्व हो जाए, ऐसी एंट्री सेकंड बन रही हो और ऐसी एंट्री हमारी फिफ्थ बन रही हो, तो ऐसे सिचुएशन में अब ऐसा थोड़ी बोल सकते हैं तेरी कंपनी को सस्ते में खरीदा, नहीं महँगे में खरीदा, नहीं सस्ते में खरीदा, नहीं महँगे में खरीदा, ये तो हो नहीं सकता। तो एक अकाउंटिंग एंट्री कंपनसेट का करना पड़ेगा। सर क्या अकाउंटिंग एंट्री होगी कंपनसेट की? कंपनसेट की अकाउंटिंग एंट्री जो करेंगे ना, जो ये कैपिटल रिजर्व पहले अपना फायदा मान रहे थे और यहाँ पे आपने गुडविल के पॉइंट से नुकसान माना है, इसको रिवर्स करिए। मान लेते हैं यहाँ पे आपका पाँच हजार रुपए था और सर यहाँ पे गुडविल आपका दो हजार रुपए आपने पे किया एक्स्ट्रा, तो आप जो रिवर्स मारेंगे वो दो हजार से मारेंगे। एंट्री क्या करना पड़ेगा, यानी हम क्या करेंगे, रिवर्स का मतलब कंपनसेट कैपिटल रिजर्व और गुडविल को करना पड़ेगा, कंपनसेट करना पड़ेगा। यानी हम करते हैं गुडविल एंड कैपिटल रिजर्व को कंपनसेट। सर गुडविल और कैपिटल रिजर्व को जो कंपनसेट किया जा रहा है क्या हर केस में होगा? नहीं, सिर्फ जिस केस में कैपिटल रिजर्व और गुडविल निकलेगा। तो यहाँ पे एक एंट्री क्या करनी पड़ेगी हमें, ये गुडविल जो माना है यहाँ प्रॉफिट भी है तो इस प्रॉफिट को कम करें। तो प्रॉफिट को कम करने की क्या एंट्री होगी बताइए? प्रॉफिट को कम करने की क्या एंट्री करेंगे? प्रॉफिट को कम करने की एंट्री करेंगे हम कैपिटल रिजर्व को क्या कर दे उठा के अकाउंट डेबिट, और जो गुडविल हमारा नुकसान था उसको उठा के क्या कर दे क्रेडिट। और कितने अमाउंट से करेंगे हम यहाँ पे दो हजार रुपए से एंट्री को कर देंगे। सर बीइंग किसी का नहीं लिखा है, बीइंग इसका होगा सिंपल गुडविल सेट ऑफ करना, basically goodwill and capital reserve set off, goodwill and capital reserve set off. यहां तक बताइए। एक एंट्री अभी और भी हमारा स्टैच्यूटरी रिजर्व का, उसकी बात करेंगे। सर न्यू डिबेंचर जो होगा वो ट्रांसफरी कंपनी देगा, जिसने खरीदा है ना वो अपनी कंपनी का डिबेंचर देगा।
राघव कोई भी WhatsApp ग्रुप तो है नहीं, बेसिकली इसके अंदर चैट में अभी आपको मैसेज आ जाएगा और बहुत जल्दी जो WhatsApp ग्रुप नहीं टेलीग्राम ग्रुप आ, हर किसी का बना देंगे जिसमें आप सभी क्या कर सकते हो, कन्वर्सेशन या फिर नोट्स पीडीएफ वगैरह डाल दिया करेंगे। यहाँ तक कोई दिक्कत? यहाँ तक क्लियर है आपको? चलिए एक लास्ट एंट्री देखते हैं। सर लास्ट एंट्री क्या है? लास्ट एंट्री मैंने कहा कि हम करेंगे, एंट्री नंबर कौन सी बनेगी बताइए? सेवन बनेगी, सेवन। एंट्री नंबर सेवन में कुछ ऐसे रिजर्व होते हैं जो गवर्नमेंट देता है। आप ध्यान से सुनना, जैसे मान लेते हैं एक्स लिमिटेड है और वाई लिमिटेड है, तो यहाँ पे ऐसा हो सकता है वाई लिमिटेड ने गवर्नमेंट से कुछ ना कुछ ऐसा पैसा ले रखा हो काम करने के लिए। मान लेते हैं कि ये एनजीओ चला रहा था, मान लेते हैं ये एनजीओ, एनजीओ समझते हो ना, जो कि नॉन प्रॉफिट ऑर्गेनाइजेशन है, इस तरीके की कंपनी था, सेक्शन एट में था ये कंपनी। मान लेते हैं ये कंपनी गवर्नमेंट को इसने प्रॉमिस किया था कि मैं हजार बच्चों को क्या करूँगा कि मैं पढ़ाई लिखाई करवाऊँगा, हजार बच्चों को कंप्यूटर सिखाऊँगा। और जैसे ही इस कंपनी ने इस कंपनी को खरीद लिया तो ये कंपनी तो रही नहीं, अब गवर्नमेंट कहाँ ढूंढेगी भाई, कहाँ गया वाई लिमिटेड? वाई लिमिटेड को हजार बच्चों का प्रॉमिस किया था, हम इसे एक करोड़ रुपए दे चुके हैं, ये तो एक करोड़ रुपए लेके चले गया। मालिक को बुलाएँगे इसके कि भाई तू मालिक इधर आ, तेरे को एक करोड़ दिया था, हजार कंपनी वाले किसको दिया था? मुझे नहीं दिया था, एक्स लिमिटेड वाई लिमिटेड को दिया था। और आपको पता होना चाहिए कंपनी लॉ का एक, एक पॉइंट होता है सेपरेट लीगल एंटिटी, मैं तो अलग हूं, मुझे थोड़ी कुछ बोल सकते हो, वाई लिमिटेड वो तो बंद हो गई, तुम्हारे पैसे गए, तो ऐसा तो हो नहीं सकता। तो ऐसे सिचुएशन में अगर कोई कंपनी, गवर्नमेंट भी इतनी चालाक है ना, गवर्नमेंट कहती है अगर ऐसा करोगे तो हम एक नया कानून लाएँगे, जो कंपनी खरीदेगी उसकी जिम्मेदारी बनेगी इस हजार बच्चों को पढ़ाने की। अगर किसी कंपनी ने ऐसा खरीद लिया और इस हजार बच्चों को फुलफिल नहीं कर पाया तो ऐसे सिचुएशन में यहाँ से पैसे एक करोड़ रुपए वसूले जाएँगे। तो अब इस कंपनी का रिजर्व नहीं लेना, लेकिन एक रिजर्व जो है जो गवर्नमेंट देती है उसे बोलते हैं स्टैच्यूटरी रिजर्व। उसको हम एक एंट्री करेंगे एमेलगमेशन एडजस्टमेंट एंट्री, जिसको बोला जाएगा amalgamation, amalgamation adjustment adjusted entry. Sir amalgamation adjusted entry क्या होगा? अब देखो एमेलगमेशन एडजस्टेड एंट्री देखते हैं, एक ही एंट्री करना है हमें। क्या करना है एमेलगमेशन एडजस्टेड, इस कंपनी के रिजर्व को अपना बनाना पड़ेगा। जो गवर्नमेंट ने इसको पैसा दिया है उस पैसे को हम खर्च नहीं कर सकते, उसको हमें अपना बनाना पड़ेगा। तो यहाँ पे एंट्री होगा, इसके रिजर्व को लेने की एंट्री करेंगे। एक तो होगा हमारा एमेलगमेशन एडजस्टमेंट, मैं शॉर्ट लिख रहा हूं थोड़ा, अकाउंट डेबिट टू, और इस तरीके के रिजर्व को बोला जाता है statutory reserve. Statutory, statutory reserve बोला जाता है कि वो रिजर्व है जो कि हमारा लीगल फॉर्मेट में, स्टैच्यूटरी जब भी आ जाए ना, आप पढ़ोगे लॉ के अंदर, आप पढ़ोगे आपका कि statutory provision, normal provision, statutory का मतलब जो कानूनन तरीके से। पहला चैप्टर पढ़ोगे ना कंपनी के अंदर, लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल है, दो तरीके से लिफ्टिंग ऑफ कॉर्पोरेट वेल होता है, एक होता है बाय लॉ और एक होता है स्टैच्यूटरी रिजर्व के अकॉर्डिंग के कब कब हो सकता है। वो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट लॉ में आता है आपके एग्जाम में, तो वहां पता चल जाएगा। स्टैच्यूटरी रिजर्व का मतलब होता है जो कानूनन हमें करना ही करना है। तो यहाँ पे करेंगे हम स्टैच्यूटरी रिजर्व, स्टैच्यूटरी रिजर्व, यहां करेंगे हम स्टैच्यूटरी रिजर्व। चलिए अब स्टैच्यूटरी रिजर्व की हम बात करते हैं। तो यहां तक हमारी कितनी एंट्री कंप्लीट हो गई? सेवन एंट्री हमारी यहां तक कंप्लीट हो चुकी है और सेवन एंट्री के साथ बायर की सारी की सारी एंट्री हमने कर ली है, डन। इसके अलावा कोई भी एंट्री नहीं बचता है। तो कल जो हम करेंगे मॉर्निंग में वो करेंगे हम इससे रिलेटेड क्वेश्चन। और आपको अगर मैं बता भी दूं तो कोई क्वेश्चन चलो छोड़ो, कल जो करेंगे जितने एंट्री करा है इसके साथ साथ एंट्री के साथ साथ हम क्या करेंगे, बैलेंस शीट भी, ठीक है। तो ये सारा जितना भी है मैं भी आपको पीडीएफ शेयर कर देता हूं और उसके अकॉर्डिंग राघव अभी हैंड रेज का ऑप्शन आज अभी अवेलेबल नहीं होगा जिसमें स्पीक कर सकते हैं, तो हैंड रेज का जो ऑप्शन है ना वो होपफुली कल तक मैं कर दूंगा इसके अंदर एक्टिवेट। अब जो डाउट है, जैसे आपने कहा सर मुझे सिक्स एंट्री समझ नहीं आई, प्लीज एक्सप्लेन। सिक्स एंट्री कौन सी है? सिक्स एंट्री इससे पहले वाली। सिक्स एंट्री के अंदर आपको क्या डाउट है मैं एक बार बता देता हूँ, क्विकली एक बार रिकैप कर देता हूँ, सिर्फ मुझे चार मिनट लगेंगे क्विकली रिकैप करने में, आप बस ध्यान से सुनिएगा। मैं सारी एंट्री को एक बार फटाफट कर देते हैं, फटाफट से, बहुत सारा हो गया ये तो है। चलिए दो मिनट के अंदर खत्म करेंगे फटाफट, ये नोट्स तो आपको मिल जाएगा। सबसे पहले हम जो एंट्री सीख रहे थे एमेलगमेशन के अंदर, एमेलगमेशन में सर क्या सीख रहे थे? हम सीख रहे थे Books of buyer. Books of buyer का मतलब है जैसे हम एक्स और वाई बोल रहे हैं तो हमारा जो एक्स है वो बायर है और वाई क्या है हमारा सेलर है। बुक्स ऑफ बायर में सबसे पहले एंट्री जो हम करेंगे, entry number one business purchase का। बिजनेस परचेज का क्या होगा हमारा, business purchase account debit to liquidator. किसको पेमेंट जाता है फाइनली हमारा लिक्विडेटर को जाता है। एंट्री नंबर टू, एसेट्स और लाइबिलिटी को खरीदना है। एसेट्स और लाइबिलिटी को जब हम खरीदेंगे तो यहाँ पे क्या पॉइंट्स हो सकते हैं, दो तीन तरीके के सिचुएशन आ सकते हैं। जब उसके एसेट्स और लाइबिलिटी को हमने खरीदा, ना तो हमारा फायदा हुआ ना ही नुकसान हुआ, तो ऐसे सिचुएशन में मैंने एक एग्जांपल लिखा है, एंट्री हो जाएगा एसेट्स लाइबिलिटी टू पीसी, ना तो कैपिटल रिजर्व आएगा ना ही गुडविल आएगा। अगर हमारा प्रॉफिट हो रहा है तो उस केस में जो भी डिफरेंस निकलेगा क्रेडिट साइड में उसको किससे मैच करेंगे हम, उसको कैपिटल रिजर्व से। लेकिन अगर हमारा नुकसान आ रहा है, हमने ज्यादा पेमेंट करना है उसको, तो किससे मैच करेंगे, गुडविल की बात कर रहे हैं। इस गुडविल को ध्यान में रखना, राघव आपने पूछा था, अभी उसको भी हम एक्सप्लेन करेंगे कि इस गुडविल को क्या करने वाले हैं। एंट्री नंबर थर्ड पे आ जाते हैं, पीसी को डिस्चार्ज करने की बात है। सर पीसी को अगर हम डिस्चार्ज करने की बात करें तो पीसी जो डिस्चार्ज होगा वो डिस्चार्ज होगा दो तरीके से, या हो सकता है एट पार में या एट प्रीमियम में। लेकिन अगर सारा का सारा पैसा उसे हम कैश में ही दे रहे हो तो क्या एट पार और एट प्रीमियम का कॉन्सेप्ट आएगा यहाँ पे? नहीं, सिंपली कैश में हम उसको दे देंगे। अगर मैं यहाँ बात करूँ डिस्चार्ज करने की एंट्री की, तो एट पार हो सकता है एट प्रीमियम। लिक्विडेटर को डेबिट करेंगे क्योंकि ये पैसा जो होता है सीधा ऑनर के हाथ में नहीं जाता, किसके हाथ में जाता है, लिक्विडेटर के हाथ में जाता है। और to equity to preference to cash. अगर सिक्योरिटी प्रीमियम है तो एक एक्स्ट्रा एंट्री मैंने यहाँ पे कर दिया है, और वो जो मैंने करा था क्या था हमारा सिक्योरिटी प्रीमियम। ये था एंट्री नंबर हमारा थ्री। एंट्री नंबर फोर, डिबेंचर को डिस्चार्ज करने की, क्योंकि डिबेंचर एक लीगल एंटिटी है और डिबेंचर को हम इसलिए डिस्चार्ज कर रहे हैं, लीगल एंटिटी है कि उसके डिबेंचर को दो तरीके से हमें एंट्री करनी ही करनी पड़ेगी बायर को। सर कौन कौन सी एंट्री करनी पड़ेगी, या तो हम उसे कैश पेमेंट कर देंगे तो कोई दिक्कत नहीं है, अगर कैश पेमेंट नहीं करे तो हम अपनी कंपनी का जो कंपनी खरीद रही है यानी ट्रांसफरी कंपनी डिबेंचर दे देगी। अब इसके अंदर ध्यान रखना है कि मान लेते हैं यहाँ मैंने करा है, क्या एंट्री करा है यहाँ पे, नो एंट्री, और यहाँ पे मैंने एंट्री करा है, यहाँ पे देखो तो मैंने पेमेंट की बात है, ऊपर आ गई, एक मिनट, चलिए न्यू डिबेंचर की बात करें तो जो यहाँ पे डिबेंचर है ना, इस डिबेंचर की जगह पे क्या आएगा पता है, परसेंटेज आ जाएगा। जैसे मान लेते हैं पुरानी कंपनी के सेलर कंपनी के अंदर परसेंटेज था टेन परसेंट, तो हम यहाँ लिखेंगे टेन परसेंट, और नई कंपनी के अंदर डिबेंचर ट्वेल्व परसेंट वाला है तो यहाँ क्या आएगा हमारा ट्वेल्व परसेंट। इस बात को आपको ध्यान रखना है। इसके बाद हमारा लिक्विडेशन एक्सपेंस। अब लिक्विडेशन एक्सपेंस की हम बात करें तो लिक्विडेशन एक्सपेंस में क्या है कि जो हम एक्सपेंस पेमेंट करते हैं, जो हमने सीए या एडवोकेट को पेमेंट किया होगा, वो पेमेंट हो सकता है कौन करेगा? सेलर कंपनी। सेलर कंपनी करता है तो बायर कंपनी बोले मेरी क्या टेंशन है, तू जिस मर्जी को पेमेंट कर। और बायर कंपनी पेमेंट कर रहा है, बोल रहा है मैं पेमेंट कर रहा हूँ, तेरे तेरी जिम्मेदारी मैं ले रहा हूँ, यानी मैं एक्स्ट्रा पेमेंट कर रहा हूँ, तो किससे एंट्री हो जाएगा हमारा? गुडविल। तो यहाँ पे क्या क्रिएट हो गया हमारा? गुडविल क्रिएट हो गया। अब इसके आगे आते हैं छठे एंट्री पे। एक बच्चे राघव का डाउट भी था छठे एंट्री में। देखो यहाँ पे गुडविल क्रिएट हो गया। अब गुडविल और कैपिटल रिजर्व एक ही जगह पे दो चीजें नहीं हो सकता। क्या आप बोल सकते हो कि आज मैंने प्रॉफिट कमाया, फिर थोड़ी देर बाद बोलो नहीं लॉस हुआ, फिर बोलो नहीं प्रॉफिट हुआ, नहीं हुआ लॉस हुआ। सामने वाला क्या पूछेगा, भाई हुआ क्या है ये तो बताओ एक्चुअल में। तो ऐसे सिचुएशन में क्या करते हैं, जो हमने पहले कभी गुडविल क्रिएट कैपिटल रिजर्व बना के बैठे थे हम एंट्री नंबर टू के अंदर, उस कैपिटल रिजर्व को क्या बोल रहे हो, सर मेरा प्रॉफिट हुआ, और इस एंट्री से क्या बोल रहे हो, सर मेरा नुकसान हुआ, यही तो बोल रहे हो। तो दोनों बातें बोल रहे हो, एक जगह बोल रहे हो क्या हमारा प्रॉफिट हुआ, दूसरी जगह क्या बोल रहे हो हमारा क्या हुआ, नुकसान हुआ। ऐसे सिचुएशन में हम क्या करेंगे, ऐसे सिचुएशन में सिंपली हम उसको कंपनसेट कर देंगे। क्या कर देंगे, जो हम पहले प्रॉफिट ज्यादा ज्यादा बोल रहे थे उस प्रॉफिट को डेबिट कर दिया, और गुडविल जो लॉस हो रहा है हमें इसे क्या कर दिया हमने, क्रेडिट। तो ध्यान देना, मैंने क्या एंट्री लिखा था दो हज़ार, और हमने एग्जाम्पल में कितना मान लिया था, हमारा कैपिटल रिजर्व कितने का था, पांच, और हमारा कंपनसेट कितने से हो गया, दो। अगर मेरे पास कैपिटल रिजर्व पांच हजार का है तो स्टिल अब मेरे बिजनेस में कितना रह गया कैपिटल रिजर्व, तीन का रह गया, क्योंकि पहले मैंने कितना कमाया पांच, और गुडविल के पॉइंट ऑफ व्यू से कितने का लॉस कर दिया दो। तो अब मैं क्या बोलूंगा, मेरा प्रॉफिट हुआ, बोले कितना प्रॉफिट, तो अब मैं बोलूंगा तीन का हुआ सिंपली। तो ये था हमारा एंट्री। इसके बाद हम लास्ट और फाइनल एंट्री की बात करें सेवन, एमलगमेशन एडजस्टमेंट की एंट्री। तो amalgamation एडजस्टमेंट अकाउंट डेबिट, तो इसको ट्रिपल ए भी बोल देते हैं, amalgamation adjustment account debit to statutory reserve. Reserve का नाम जो होगा वो हमेशा एक क्वेश्चन में गिवन होगा कि ये गवर्नमेंट से रिलेटेड है। तो ये था पूरा books of buyer. Books of buyer के बाद अगर कोई भी दिक्कत, कल वाली क्लास फिर से अगेन सात बजे रखेंगे, सात बजे वाली क्लास के अंदर फिर भी कोई दिक्कत होती है तो उसके अंदर, इसके अंदर दिक्कत नहीं आएगी। कल हम बायर का पूरा काम खत्म कर लेंगे और कल से कुछ क्वेश्चन भी होमवर्क में मिल जाएगा आपको, ठीक है। कल की timing seven o'clock morning, regular timing seven o'clock, कोई चेंजेस नहीं है। चलिए मैं डिस्कनेक्ट कर रहा हूँ, नेक्स्ट क्लास अवेल, आ, मतलब कि नेक्स्ट क्लास है बाहर अब, तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में। Okay, thank you so much.